हेलो एफ्रीवन विल्कूम टू मैं चैनल आई मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा नेटिंग पैटर लेकर आई हूँ जिसे आप लेडीज जैन्स किसी भी प्रजेक्ट में इस्निबाल करें बनाने में बहुत हैसान सा पैटर्न है और दिखने में बहुत ही सुन्दर लगत में मिल्टिपल आप 7 स्टेची याउन्नापने साथ के गुणा में करते हुए पंदे लेने हैं सैबं प्लस सैवन प्लस एवन इसतरे से ओर छार पंदे एक्स्टिर एकटर लेने हैं जिसमेर दो हमारे डिसाइन को एकुल करने के फंदे हों गी और दो हमारे आज स्टि इसा स्टेशन के लिए नीडल पे 18 स्टिचिज लिए हैं और उल्टी तरफ से एक स्लाइब मैंने उल्टे फंदों से बनाई है इस पैटन को हम राइट साइड से स्टार्ट करेंगे तो आपने बॉर्डर के बाद सीथी तरफ से इस पैटन को स्टार्ट करना है यह यह पारा पैट गी ए यह पारा इत्जिंग का मक्ला दैला पेशिंग का स्लीप करेंगे उसके बाद दागी को अपनी तलफ करके दो पंदे उल्टे बनाएंगे परल 2 स्टिचीज दो फंदे उल्टे दागा पिछे करेंगे अगले 5 फंदे हमने सीधे बनाने हैं 5 फंदो को सीधा बनेंगे यह देखें 2 फंदे उल्टे और 5 फंदे सीधे यह 7 फंदे होगे इनी 7 फंदो का रपीट पैटन चलेगा पूरी निडर पर जितने स्टिचिस हैं तो इसी को हम रिपीट करते हुए जाएंगे रोवन राइट साइड पर्ल टू स्टिचिस और निट फाइब स्टिचिस जो दो हमारे एक्स्टा फंदे हैं उनको हमने उल्टा ही बुणना है यह फिर से साथ फंदे होगे अब दागा अपने तरफ करेंगे दो जो एक्स्टा फंदे हैं इनको हम उल्टा बनाएंगे और लास्ट आइजिंग का फंदा हमारा सीधा बनेंगा राइट साइड से तो रोवन राइट साइड से हमारी कंप्लीट हुई अब हम आगे हैं उल्टी तरफ राउंग साइड से यह हमारी पैटर्न की सेकिंड रो है पहला फंदा स्लिप करेंगे दागा पीछे करके अगले दो फंदे हमने सीधे बनाने हैं निट टू स्टेचीज दो फंदे सीधे दागा अपनी तरफ करेंगे आगे हमने पांच फंदे उल्टे बनाने हैं परल फाइव स्टेचीज दो फंदे सीधे पाच फंदे उल्टे यही साथ फंदो को रपीट करते हुए जाएंगे फिर से इसको रपीट करेंगे दो फंदे सीधे और पाँच फंदे उल्टे दू पंदे हमारे जो एक्स्टर है वो हमने सीधे बनाने हैं जे साथ होगे अब हमने दो सीधे पंदे पनाने हैं और जो लास्ट का हमारा पंदा है जिंग का वो हम उल्टा पुनेंगे रांग साइड से तो रो टू हमारी रांग साइड से कप्लीट हुई अब हम आगे हैं सी तरफ राइट साइड और यह हमारे पैटर्ण की रो थ्री है पहला फंदा आइजिंग का स्लिप करेंगे दागा पिदर्फ करके दो फंदे उल्टे बनाएंगे पर्ल टू स्टिचीज दागा पीछे करेंगे अगले पांच फंदे सीधे बनाएंगे निट फाइव दो फंदे उल्टे पांच फंदे सीधे यही साथ फंदों को रुपीट पैटर्ण चलेगा पूरे फंदों पे जितने में निडल पे डाले होंगे इस रो में हमने तो रिटिन इस्ट्रक्शन की अब्रिवेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आप अहा पांच फंदे उल्टे बनाएंगे और लास्ट आइजिंग का फंदा हमारा सीधा बनेगा रो थ्री हमारी कंप्लीट हो गई अब हम आगे हैं उल्टी तरफ रॉंग साइड और यह हमारे पैटर्ण की रो फोर है पहला फंदा आइजिंग का हम स्लिप करेंगे उसके बाद दो फंदे सीधे बनाएंगे निट टू स्टीचीज दो फंदे सीधे दागा पर दर्फ करेंगे पांच फंदे उल्टे बनाएंगे परल फाइब स्टीचीज दो फंदे सीधे, पांच फंदे उल्टे यही साथ फंदों का रपीट पैटर्न चलेगा पूरी रो में यह फिर से हमारा रपीट पैटर्न हो गया अब दो फंदे जो एक्स्टर हैं डिजाइन के, वो हमने सीधे बुल लेने हैं और लास्ट एजिंग का फंदा हमारा उल्टा बनेगा रॉंग साइट से तो रो फोर रॉंग साइट से हमारी कम्टीट होई अब हम आगे हैं सीधी तरफ फोर यह हमारे पैटर्न की रो फाइब है राइट साइड से पहला एजिंग का फंदा हम स्लिप करेंगे उसके बाद आगा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बनाएंगे पर्ल टू स्टिचीज फिर तागा पीचे करेंगे अगले पांच फंदे हमने सीधे बुनने है निट 5 स्टिचीज दो फंदे उल्टे पांच फंदे सीधे यही साथ फंदे को हमनेर करते हुए जाना है पूरी रो में रो 5 राइट साइड पर्ल 2 एन निट 5 स्टेचेज दो जो एक्स्ट्रा फंदे हैं हमारे उनको हमने उल्टा बनाना है और लास्ट एजिंग का फंदा हमारा सीधा बनेगा राइट साइड से रो 5 राइट साइड हमारी कम्प्लीट हुई अब हम आएंगे उल्टी तरफ राउंग साइड से हमारी पैटन की रो 6 है पहला फंदा हमने स्लिप करना है एजिंग का आगे हमने दो फंदे सीधे बनाने हैं दागा पनितव करके पांच फंदे उल्टे बनाएंगे तो यही साथ फंदों का रपीट पैटर्न चलेगा पूरी रोव सिक्स में दो फंदे सीधे पांच फंदे उल्टे यही साथ फंदे हम रपीट करेंगे दो फंदे जो एक्स्टा है वो हमने यहां पे सीधे बुनने है निट टो स्टेचिस जो एक्स्टा है पैटन के यह हम सीधे बनाएंगे और लास्ट आइजिंग का बंदा हमारा उल्टा बनेगा रॉंग साइड से तो रो सिक्स रॉंग साइड हमारी कम्प्लीट हुई अब आ इनको पैटन को चैंज करेंगे थोड़ा सा देखें पहला फंदा स्लिप करेंगे अब 2 फंदे जो हमने सीधे बनाए थे उल्टे बनाए थे हर बार इसको अब हमने सीधा बुन लेना है तो निट टू स्टिचिस दो फंदे सीधे करेंगे दागा अपनी तरफ करके अगले पांच फंदे उल्टे बना लेंगे, जी हम हर बार सीधे ही बुन रहे थे, इस बार हमने इनको उल्टा बनाना है, तो पर्ल फाइब स्टिचीज, अब देखें, दो फंदे सीधे, पांच फंदे उल्टे, जी ही साथ फंदों का रपीट पैटर्न चलेगा, रो सेवन में, जि उसके बाद दो फंदे जो एक्स्टा हैं, ये हमने सीधे बना लेने हैं, और लास्ट एजिंग का फंदा सीधा बनेगा, रो सेवन राइट साइड हमारी कम्टीट हुई, जिसमें हमने पैटर्न को शिफ्ट किया, अब हम आए हैं, रो एट, रॉंग साइड से आटविस ला दागा को पिछे करेंगे, अगले 5 फंदे हमने सीधे बनने हैं, निट 5 स्टिचीज, अब 2 उल्टे और 5 सीधे जही रिपीट पैटर्न चलेगा, पूरी रो में, रो एट रांग साइड से हमने 2 फंदे उल्टे बनाने हैं, और 5 फंदे सीधे बनाने हैं, जो 2 फंदे हमारे एक्स्ट्रा है पैटर्न के, वो भी हम उल्टे बनाएंगे, रॉंग साइड से, यह साथ हो गए, अब 2 एक्स्ट्रा फंदे हम उल्टे बनेंगे, लास्ट एजिंग का बन्दा हमारा उल्टा रहेगा रॉंग साइड से, तो रो एट हमारी कम्प्लीट हो गई है, अब देखें, 6 स्लाईओं के बाद, 7 भी स्लाईओं और जो 8 स्लाई है हमारी रॉंग साइड से, इन्हीं दो स्लाईओं से हमने पैटर्न को चेंज किया है, बाकि फिर से हमने, फिर से रो बन से स्टार्ट करना है, तो row 1 से लेके row 8 तक आपने इनी 8 rows को 8 sling को बार बार repeat करते हुए जाना है जितनी आपको अपने project में लेंते चाहिए तो यह देखें इस तरह से बन कर आया है यह दोनों तरफ से बहुत सुन्दसा डिजाइन लगता है तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को like, share जरूर करिएगा और मेरे चैनल को subscribe जरूर करिएगा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई वीडियो की notification मिल सके तो देखें, ज्यादा बंदों पर मैंने इसको बनाया है तो इस तरह से इसकी लुकाई है याठ हट सलाइउ को repeat करते हुए जाना है और साथ-साथ बंदे इस तरह से लेने है और दो हमारे एक्स्टा बंदे है डिजाइन को एकफल करने वाले और दो एजिंग के बंदे तो इस तरह से आप बनाएंगे तो आपका ये पैटर्न बड़ी असानी से बन जाएगा काफी stretchable डिजाइन है देखें देखने में बहुत ही सुन्दर डिजाइन लगता है इस पैटर्न को आप लेडिस काडिगन, स्वेटर, जैकेट, लेडिस टॉप किसी भी इस्तमाल कर सकते हैं जेंट्स के, फूल स्वेटर, हाफ स्वेटर किसी भी बनाएए लेडिस कोटी बनाएए उसमें भी ये बड़ा प्यारा बनकर डिजाइन आता है बेबी, प्रोजेक्ट में आप इसको बना सकते हैं ब्लैंकेट, मफरल, शॉल, कैप्स, किसी भी बन जाता है बनाने में बहुत यसान है, इसमें जान जादा बूल लगती है और बड़ी ही यसानी से ये बनता हुआ जाता है बस सीधे और उल्टे फंदों की अज़ेस्टमेंट करनी है हमने इस तरह से कि ये पैटर्न हमारा बन करा जाएगा और अगर आप इस पैटर्न को जैन स्वेटर में इस्तमाल करें हैं तो फ्रंट पे आप ये इस तरह की डिजाइन को बना सकते हैं और उल्टी तरह से बैक साइड से आप इसको सीधी और उल्टी स्लाई जैसे सिंपल बनती है वैसे अगर बनाते हो जाएंगे और फ्रंट में ये डिजाइन रखेंगे तब भी ये बड़ा प्यारा डिजाइन बन करा जाता है और स्वेटर की लुक चेंज हो जाती है और आपने इसको अपने किस प्रजेक्ट में इस्तमाल किया तो मिलते हैं वे रगले एक ने वीडियो के साथ थैंक यू